इस वीडियो में हम सीखेंगे कि टीबी Arogya Sathi app में मरीज की बैंक संबंधित जानकारी कैसे जोड़ सकते हैं। निक्षय वेबसाइट पर पंजीकृत मरीज टीबी Arogya Sathi app के माध्यम से अपने बैंक विवरण जोड़ या एडिट कर सकते हैं। यहाँ दर्ज किया गया विवरण पेशेंट डिटेल्स पेज में डीबीटी टैब के तहत निक्षय वेबसाइट और ऐप में भी दिखाई देगा। बैंक विवरण जोड़ने या एडिट करने के लिए उपयोगकर्ता को सबसे पहले अपनी निक्षय आईडी का उपयोग करके टीबी Arogya Sathi app में लॉगिन करना होगा। एक बार जब आप लॉगिन कर लेते हैं तो ऊपरी बाएं कोने पर स्थित मेन्यू आइकन पर क्लिक करें और फिर डीबीटी डिटेल्स चुनें। डीबीटी डिटेल्स पेज में आपको ऐड bank details label वाला एक बटन मिलेगा। इस पर क्लिक करें। अगले पेज पर आपको बैंक के लिए सर्च करना है। आप आईएफएससी कोड या बैंक का नाम दर्ज करके ऐसा कर सकते हैं। यदि आप बैंक के नाम से चयन कर रहे हैं तो आपको शाखा का नाम दर्ज करना होगा। शाखाओं की सूची से संबंधित शाखा का चयन करें। अगले चरण में आपको अपना खाता नंबर दर्ज करना होगा और फिर इसकी पुष्टि करनी होगी। फिर आपको बैंक खाते के मालिक का चयन करना होगा। खाता लाभार्थी या उनके किसी रिश्तेदार का हो सकता है। अगले चरण के लिए आपको प्रमाण की एक तस्वीर अपलोड करनी होगी। यहाँ आपको पासबुक की फोटो या बैंक स्टेटमेंट या कोई अन्य सबूत अपलोड करना होगा जो बैंक खाते के मालिक की पुष्टि करता हो। विवरण की सटीकता को अनुमोदित करने के लिए कर्मचारियों द्वारा इस प्रमाण का उपयोग किया जाएगा। उपयोगकर्ता या तो टेक फोटो विकल्प पर क्लिक करके तस्वीर ले सकता है या अपने फोन की गैलरी से तस्वीर अपलोड कर सकता है। तस्वीर का आकार 5 एमबी तक हो सकता है। एक बार तस्वीर अपलोड हो जाने के बाद चेक बॉक्स पर क्लिक करें और फिर ऐड bank details button पर क्लिक करें। अपलोड किए गए विवरण अब डीबीटी डिटेल्स पेज पर दिखाई देंगे। यहाँ आप देखेंगे कि लाभार्थी की स्थिति कर्मचारियों द्वारा प्रमाणीकरण के लिए लंबित है।
डीबीटी निर्माता को फोटो को प्रमाणित करना होगा और बैंक विवरण को मंजूरी देनी होगी। अनुमोदन के बाद विवरण प्रमाणीकरण के लिए भेजा जाएगा। यदि एक वैध लाभार्थी को संपादित किया जाता है तो डीबीटी चेकर द्वारा अनुमोदन किया जाएगा। उपयोगकर्ता एडिट डिटेल्स बटन पर क्लिक करके बैंक विवरण एडिट कर सकता है। बैंक विवरण को उपयोगकर्ता द्वारा भी एडिट किया जा सकता है जब स्थिति है staff rejected, system rejected, user rejected या वैलिडेटेड। यदि कोई उपयोगकर्ता जिसे वैलिडेट या रिजेक्ट नहीं किया गया है, बैंक विवरण एडिट करने का प्रयास करता है तो एक एरर मैसेज दिखाई देगा। उपयोगकर्ता द्वारा विवरण दर्ज करने के बाद उन्हें डीबीटी डिटेल्स टैब में निक्षय वेब पेज में देखा जा सकता है। पेज में अपलोड की गई तस्वीर को देखने का विकल्प होता है। ये टीबी Arogya Sathi app में बैंक विवरण जोड़ने की प्रक्रिया को पूरा करता है।